हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कच्चे आलू का बहुत ही ज़्यादा tasty और ज़बरदस्त नाश्ता जो कि झटपट बन जाता है, ज़्यादा झंझट नहीं है, बहुत ही कम चीज़ों से हम इसे तैयार करने वाले हैं। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ का आलू ले लिया है जिसे मैंने छील लिया था और अच्छे से धो लिया था। इसे मैं हमें कद्दूकस करना है इस तरह से, जिस तरह से आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। हाय एवरीवन, मैं गीता वर्मा, Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने आलू को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। अब इसे हमें तीन से चार बार पानी से धोना है, क्योंकि इसे अगर हम ऐसे रखते हैं तो ये लाल पड़ जाएंगे। तो इसलिए इस तरीके से पानी में डिप करके रखें और तीन से चार बार अच्छे से धो लें। तो इसे मैं साइड में रख देती हूँ। अब मैंने यहाँ पे आधा कप समा के चावल लिए हैं, जिसे व्रत में खाया जाता है। ये छोटे-छोटे गोल-गोल दाने की तरह होते हैं, इस तरीके से जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इसका मार्केट में पाउडर भी मिल जाता है, वो भी आप ले सकते हैं समा के चावल का। पर यहाँ पे मैं आपको घर पे तैयार करना सिखा रही हूँ। तो हम क्या करेंगे, एक मिक्सी का जार लेंगे और इसके अंदर ये चावल ऐड कर देंगे। अब इन चावलों को हमें बिल्कुल बारीक पाउडर होने तक पीसना है। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसे दो बार अच्छे से, बहुत अच्छे से चलाया था मिक्सी को और एकदम बारीक पाउडर तैयार कर लिया है। तो ये घर पे ही इसका चावल का आटा तैयार हो जाता है। अब यहाँ पे मैं गैस पे एक कढ़ाई रख रही हूँ और इसके अंदर मैं डालूँगी एक टेबलस्पून देसी घी। तो व्रत में जो तेल है वो नहीं खाया जाता है और अगर आप यूज़ भी करना चाहते हो तो मूंगफली का तेल यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब मैं इसमें डालूँगी एक टीस्पून जीरा। जीरे को हल्का सा फ्राई होने देंगे। साथ ही हम एक टेबलस्पून इसमें कद्दूकस किया हुआ अदरक ऐड कर देंगे और इसमें जो भी चीज़ें आप व्रत में नहीं खाते हैं उसे स्किप कर सकते हैं। अब मैं इसके अंदर दो से तीन हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ बारीक कटी हुई। इसे भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अब इसके अंदर ये जो हमने आलू कद्दूकस करके रखे थे ये ऐड कर देंगे। आप इस नाश्ते को उबले हुए आलू से भी बना सकते हैं, पर आज मैं इसे आपको कच्चे आलू से सिखा रही हूँ, क्योंकि बहुत बार क्या होता है उबला हुआ आलू नहीं होता है और हमें झटपट नाश्ता बनाना होता है। तो इस तरीके से आप इसे कच्चे आलू से भी बना सकते हैं। तो एक से दो मिनट तक मैंने इसे फ्राई कर लिया है और इसमें हम डाल देंगे सेंधा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग।
साथ ही यहाँ पे हम, मैं कुटी हुई काली मिर्च ऐड कर रही हूँ। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको इसे ऐड करना है। अगर आपके पास काली मिर्च का पाउडर हो तो वो ऐड कर सकते हैं। इसे मैं अच्छे से एक दो मिनट के लिए पका लूँगी। अब इसके अंदर मैं दो कप पानी ऐड करूँगी। तो ये दो कप पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया है और इसे हम कवर कर देंगे जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए। तो जैसे ही इसमें उबाल आने लगेगा हम ढक्कन हटा देंगे। ये देखिए, ऐसा करने से जो आलू है वो बहुत अच्छे से पक जाते हैं और साथ ही हम इसमें ये चावल का आटा ऐड कर देंगे जो हमने पीस के रखा था। और गैस को धीमा कर देंगे बिल्कुल, क्योंकि जो आटा है वो जितना भी पानी होगा उसे अब्जॉर्ब कर लेगा। इस तरीके से धीरे धीरे मिक्स करते जाएंगे, इसमें लम्स बन जाते हैं, इसलिए ये काम बहुत सावधानी से करें, बिल्कुल भी लम्स ना बने और गैस को बिल्कुल धीमा कर दें। अगर तेज़ रहेगी तो ये बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाएगा और इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी, तो इसलिए गैस को एकदम धीमा कर दें और इस तरीके से मैश करते हुए इसे मिक्स करें। और इसे तब तक पकाना है जब तक ये ऐसा डो की तरह ना हो जाए। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ, साइड में रख लेते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक थाली ली है, इसके अंदर मैं घी लगा लूँगी और इसके अंदर हम इस गरम-गरम मिक्सचर को निकाल लेंगे। तो मिक्सचर अभी काफ़ी गर्म है, ये देखिए इस तरीके से इसे निकाल लेंगे। हाथ ना लगाएं बिल्कुल भी, आप जल सकते हैं। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने हरा धनिया भी मिक्स कर लिया है और ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। ये हमारा मिक्सचर तैयार हो गया है। अब मैं एक दूसरी थाली लूँगी और उसके अंदर भी घी लगाऊंगी। घी लगाने से जो मिक्सचर है वो थाली में चिपकेगा नहीं। और अब जो हमने मिक्सचर तैयार किया था वो इसमें ऐड कर देंगे और इसे हमें फैला के बर्फ़ी जैसी शेप देनी है। जब जैसे हम बर्फ़ी के लिए शेप देते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही इस तरीके से रेक्टेंगुलर शेप में। तो इस तरीके से आपको दे देना, बिल्कुल प्लेन कर लेना है। इसे मैं फ्रीज़र में रख देती हूँ दस मिनट के लिए और तब तक हम चटनी तैयार कर लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, हाफ कप दही लिया है, थोड़ा सा खट्टा दही है और इसके अंदर मैं ऐड करूँगी सेंधा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, काली मिर्च हल्की सी हाफ टी स्पून के करीब, दो हरी मिर्च, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, इसके छोटे-छोटे पीसेस करके डाल देंगे, एक टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, और हल्का सा मैं यहाँ पे पानी ऐड कर रही हूँ। पानी ज़्यादा नहीं ऐड करना, नहीं तो चटनी बहुत पतली हो जाएगी। अब इसे हम बंद कर देंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए हमारी बहुत ही बढ़िया दही वाली चटनी रेडी हो गई है। एक बार आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छी हमारी चटनी तैयार हुई है। तो इसे मैं बाउल में निकाल लेती हूँ। ये चटनी खाने में बहुत अच्छी लगती है। व्रत में आप किसी भी स्नैक के साथ इसे खा सकते हैं। अब जो नाश्ता है वो बहुत अच्छे से सेट हो गया है। इसके हम पीसेस कट करेंगे तो इस तरीके से क्रॉस में इसे काटेंगे। बिल्कुल बीचों बीच आपको इसे इस तरीके से काटना है। अब इस तरीके से बीच में से काट देंगे तो ऐसा करने से इसके ट्रायंगुलर पीसेस तैयार हो जाएंगे। आप चाहे तो इसके स्क्वायर पीसेस भी कट कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है आप इसे कैसे कट करना चाहते हैं। तो मैं इसे इस तरीके से ट्रायंगुलर शेप में काट देती हूँ। एक पीस मैं आपको निकाल के भी दिखाती हूँ, बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से निकल गया और बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये देखिए कितने अच्छे पीसेस निकले हैं। बस इसे अब हमें फ्राई करना है और फ्राई भी हम ज़्यादा तेल में नहीं करने वाले हैं, इसे बहुत ही कम घी में फ्राई करेंगे जिससे कि ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो इसे हम देसी घी में फ्राई कर लेते हैं। थोड़ा सा मैंने देसी घी डाल दिया है और इसके ऊपर मैं इस तरीके से तवे पे ये सारे जिन जितना भी नाश्ता है वो सब हम लगा देंगे। इसे हम एक साइड से पकने देंगे और जब ये एक साइड से पक जाए तो इस तरीके से बहुत ही आराम से इसे पलट देंगे। तो इसे हमें दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। अभी ये आप देख सकते हैं कलर इतना अच्छा नहीं आया है, तो इसे मैं फिर से दोबारा से पलट दूंगी और इसे तब तक पकाना है जब तक कि दोनों साइड से काफ़ी अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। तो बहुत ध्यान से पलटिएगा, नहीं तो ये टूट भी सकता है। काफ़ी सॉफ्ट है अभी और जब ये पक जाता है तो ऊपर से एकदम क्रिस्पी हो जाता है और अंदर से एकदम सॉफ्ट होता है। खाने में बहुत ज़्यादा tasty लगता है और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता इसे बनाने में। तो ये देखिए एक तरफ से मैं इसे बहुत ही आराम आराम से पलट रही हूँ ताकि ये टूटे नहीं। तो अभी इतना अच्छा कलर नहीं आया है तो इसे मैं दोनों साइड से काफ़ी अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक पका लूँगी। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से दोनों साइड से क्रिस्पी हो गए हैं और बहुत कम घी ऑयल का इस्तेमाल होता है, तो काफ़ी हेल्दी रेसिपी है, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आती है।
टेस्ट में बहुत लाजवाब है। तो इस तरीके से देखिए नाश्ता हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं अपनी जो हमने ग्रीन चटनी तैयार की है उसके साथ। तो ये देखिए ऊपर से एकदम क्रिस्पी हो गए हैं। तो ये देखिए हमारा बहुत ही बढ़िया नाश्ता तैयार हो गया है। एक बार आप इसे ट्राई कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। Till then good bye.